Friends, welcome to my YouTube channel the student. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पोषण अभियान, राष्ट्रीय आत्मचिंतन का समय। तो इसमें सबसे पहले हम इसका संदर्भ पढ़ेंगे, फिर पोषण अभियान क्या है, फिर राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण, उसके बाद राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण पाँच के निष्कर्ष और हमारी स्थिति, उसके बाद इन समस्याओं के निस्तारण में किस प्रकार के हस्तक्षेपों की आवश्यकता है। मतलब कि पोषण अभियान के बारे में जो जो चीज़ें रहती हैं उसके बारे में हम पूरा पढ़ेंगे कि वो क्या है, कैसे है। तो चलिए ठीक है, हम शुरू करते हैं कि यह चर्चा में क्यों है। तो पहले मैं शुरू करते हैं चर्चा में क्यों है। नवंबर में जारी राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का पांचवा संस्करण भारत में कुपोषण की स्थिति में धीमी गति में सुधार का संकेत दे रहा है। इस समय भारत में कुपोषण की व्यापक तथा गंभीर स्थिति निरंतर बनी हुई है। पाँच वर्ष से कम आयु वर्ग का हर तीसरा बच्चा तथा हर पांचवी महिला कुपोषित है। इसी के साथ साथ मोटापे से ग्रसित महिलाओं की संख्या में एक चौथाई वृद्धि हुई है। बच्चों, किशोरों तथा महिलाओं में एनीमिया की संख्या में संख्या भी बढ़ रही है। छः माह से अधिक आयु वर्ग वाले बच्चे में दस में से मात्र एक बच्चा इस आयु वर्ग हेतु अनुशंसित आवृत्ति के अनुसार खाद्य पदार्थ अर्थात अर्ध ठोस खाद्य पदार्थों को दिन में तीन से चार बार सेवन कर रहा है। अब हम पढ़ेंगे पोषण अभियान क्या है। तो पोषण मतलब समग्र पोषण के लिए प्रधानमंत्री की व्यापक योजना या prime minister's overreaching scheme for holistic nutrition अभियान बच्चों, गर्भवती महिलाओं तथा स्तनपान कराने वाली महिलाओं के पोषण संबंधी परिणामों में सुधार करने के उद्देश्य से आरंभ किया गया प्रमुख कार्यक्रम है। उद्देश्य से आरंभ किया गया यह प्रमुख कार्यक्रम है। इसे राष्ट्रीय पोषण मिशन भी कहा जाता है। पोषण अभियान का मुख्य उद्देश्य प्रमुख आंगनबाड़ी सेवा के उपयोग तथा वितरण की गुणवत्ता में सुधार के द्वारा कुपोषण के अधिकतम दबाव वाले जिलों में स्टंटिंग कम करना है। इसके साथ ही पोषण अभियान महिलाओं तथा एक हज़ार दिन के बच्चों तक कई सरकारी योजनाओं तथा कार्यक्रमों के लाभ पहुँचाने के लिए स्पष्ट रूप से एकीकृत तथा समन्वय की आवश्यकता को इंगित करता है। एक हज़ार दिन का मतलब ये होता है कि तीन साल के बच्चा या साढ़े तीन साल का बच्चा रहता, तो ऐसे तीन साल ही क्योंकि ती, तीन साल, साढ़े तीन से चार या पाँच साल के बच्चों के लिए है ये। तो राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव, तो यह भारत के परिवार के परिवारों के सैंपल पर आधारित एक व्यापक तथा बहुचरणीय सर्वेक्षण है। N F H S five राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव विभिन्न क्षेत्रों में प्रमुख निष्कर्षों को बताता है। इसके साथ ही सात क्षेत्र सात क्षेत्रों में सुधार के मार्ग में आने वाली कमियों के कारणों को भी इंगित करता है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव के निष्कर्ष और हमारी स्थिति।
निष्कर्ष और हमारी स्थिति, जीवन के प्रथम एक हज़ार दिन, गर्भावस्था के दो सौ सत्तर दिन तथा जन्म के उपरांत सात सौ तीस दिन के दौरान उल्लेखनीय तथा आवश्यक पोषण की कमी के फलस्वरूप कई नकारात्मक प्रवृत्तियाँ भी जन्म लेती हैं। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के अनुसार हमारा, हमारे पास मातृत्व पोषण से संबंधित कोई नीति नहीं है, परंतु शिशु तथा छोटे बच्चों को स्तनपान कराने के संबंध में आई आई वाई सी एफ नीति टू थाउजेंड से क्रियान्वित की जा रही है। <clears throat> आई वाई सी एफ प्रारंभिक छः माह के लिए स्तनपान तथा प्रभावी नर्सिंग तथा इसके उपरांत स्तनपान के पूरक के फलस्वरूप अर्धठोस पदार्थों के सेवन जैसी क्रियाकलापों को सुनिश्चित करता है, परंतु अभी भी यह सशक्त रूप से व्यवहार में नहीं आ सकी है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव के आंकड़े यह बताते हैं कि अर्धठोस पदार्थों के पूरक आहारों पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। छः माह से अधिक आयु वर्ग वाले दस बच्चों में मात्र एक बच्चा अनुशंसित आवृत्ति अर्थात चार खाद्य समूह की वस्तुओं से निर्मित आहार को दिन में तीन से चार बार सेवन करना के अनुरूप पर्याप्त आहार का सेवन कर रहा है। इसका मतलब यह है कि दस में से सिर्फ एक बच्चा ऐसा है कि जो जो ये खाद्य वस्तु निर्मित आहार को दिन में तीन से चार बार सेवन कर पा रहा है। इस समस्या का मुख्य कारण सूचनाओं की कमी है, क्योंकि इस तथ्य को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि बीस परसेंट कुपोषित बच्चे धनाढ्य समुदायों से संबंधित हैं। ये बात कहीं ना कहीं सरकार की सही भी है कि जो सरकार पहल करती है तो गाँव में हम देखते हैं आंगनबाड़ी की जो महिलाएँ रहती हैं वो कहीं ना कहीं जो आती है, जैसे कि पंजीरी ही ले लीजिए तो जो न्यूट्रिशन के लिए आती है तो उसको कहीं ना कहीं वो बेच लेती हैं, जो कि उसको बांटती नहीं हैं। और ये इसलिए होता है कि जानकारी का अभाव होता है कि उनका अगर उनको ऐसा जैसे राशन बँटता है तो उनको पता है कि हमको राशन लेना है इनके यहाँ जाके। ऐसे वहाँ के गाँव के सभी महिलाओं को भी पता चल जाए कि हमें बच्चों के लिए सिर्फ ये जो न्यूट्रिशंस आ रहे हैं हमको इसको लेना है, चाहे जैसे लेना है, तो वो उनको देना मजबूरी हो जाएगी। तो ये ये सही बात है, कहीं ना कहीं जानकारी का अभाव रहता है तो लोग उसको जाके लेते नहीं हैं और वो उसको बेच लेती हैं आंगनबाड़ी की जो महिलाएँ रहती हैं। तो हम चलते ठीक है, आते हैं टॉपिक पर आते हैं, कहाँ पे थे। तो इसके अतिरिक्त अधिक वजन वाली माताओं की माताओं की संतान प्रायः कुपोषित होती है। संतानों की देखभाल करने वालों को प्रायः यह ज्ञान नहीं होता कि छः माह से अधिक उम्र वाले बच्चों को कब, क्या तथा किस प्रकार खिलाना चाहिए। वे यह भी नहीं जानते कि इस आयु वर्ग भी स्तनपान आवश्यक होता है। आई वाई सी एफ की निम्न स्तरीय प्रथाएँ आई वाई सी एफ की निम्न स्तरीय प्रथाएँ मोटापा, सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी तथा वयस्कों में गैर संचारी रोगों की संभावना में वृद्धि जैसे स्थितियों के बढ़ने में योगदान करती हैं। कई बार माता पिता अनुचित भोजन से होने वाली हानियाँ से हानियों से अनभिज्ञ होते हैं। वह अपनी संतान को घर में बनी दाल, दही, सब्जियाँ, अंडों के स्थान पर पैकेज्ड स्नैक्स खिलाने पर स्वयं को गर्वान्वित महसूस करते हैं। ये ये भी बात कहीं ना कहीं सही है कि जो बड़े जैसे कि बड़े लोग रहते हैं तो वो बच्चों को चिप्स वगैरह खूब इतनी मात्रा में देते हैं कि हाँ ठीक है हमारे यहाँ कमी नहीं है, हाँ वो कमी नहीं रहती, लेकिन वो कहीं ना कहीं बच्चों के जो उनके अंदर जो माइंड सेट मतलब जो गुण रहता है वो उसका विकास नहीं हो पाता है। तो वो बच्चे कहीं ना कहीं जाके उनके अंदर वो न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है और उनकी बुद्धि उतनी तेज़ काम नहीं करती है। कई बार छः से आठ माह के आयु वर्ग वाले बच्चों को खिचड़ी के स्थान पर पानी वाली दाल खिलाई जाती है। यह कार्य इस गलत धारणा पर आधारित होता है कि छः से आठ माह के बच्चे अर्ध ठोस खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं कर पाएँगे। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के आंकड़ों स्पष्ट रूप से यह बताते हैं कि जीवन के महत्वपूर्ण प्रथम एक हज़ार दिनों के दौरान पोषण देखभाल में सुधार हेतु आवश्यक कदम उठाने में असफल रहे, जबकि यह राष्ट्रीय पोषण मिशन की एक आधारभूत रणनीति थी। अब हम बात करेंगे कि इन समस्याओं के निस्तारण में किस प्रकार के हस्तक्षेपों की आवश्यकता है। तो स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं तथा चिकित्सक दलों द्वारा समय समय पर परामर्श अनिवार्य होता है। इस संदर्भ में एकीकृत बाल विकास सेवा योजना एक प्रमुख कार्यक्रम है, परंतु इसका लाभ देखभाल करने वाली तथा माताओं तक पर्याप्त रूप से नहीं पहुँच सका है। इसके विपरीत सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्था जो A N C, child delivery, P N C, home based newborn and young child care तथा टीकाकरण जैसी सेवाएँ प्रदान करती हैं। जैसे गर्भावस्था से लेकर बच्चे के सोलह माह तक हो जाने के दौरान कम से कम पंद्रह से अधिक बार माताओं से संपर्क होता है। अतः इनके माध्यम से सार्वजनिक स्वास्थ्य व्यवस्थाएँ गर्भावस्था तथा पोषण प्रथाओं को प्रभावित किया जा सकता है। पोषण देखभाल हमारी स्वास्थ्य प्रणाली और आई ई सी डी एस के मध्य रोकथाम और देखभाल की अवस्थाओं में विभाजित है। दोनों में ही यह धारणा बन गई है कि रोकथाम की समस्याओं को सामुदायिक स्तर पर समाधान किया जाना सुविधाजनक है, लेकिन वास्तव में यह धारणा अत्यधिक अव्यावहारिक और ज़्यादा समय लेती है। इस समय आवश्यकता है कि सरकार पोषण देखभाल की प्रथाओं और सेवा वितरण में अंतर स्पष्ट करने के लिए एक वैकल्पिक पोषण वितरण तंत्र पर ध्यान दे। नीति निर्माताओं को इसका परीक्षण करना चाहिए कि क्या आई सी डी एस के स्थान पर नियमित स्वास्थ्य प्रणाली को पोषण संबंधी कार्यों में नेतृत्व करने का अधिकार दिया जाना चाहिए। प्राथमिक स्वास्थ्य प्रणाली के साथ आई सी डी एस के मानव संसाधनों को मिलाने से मातृ शिशु पोषण और स्वास्थ्य सेवा कार्यबल और टीम वर्क सुदृढ़ होगा। यह बाल मृत्यु दर को प्रभावी रूप से कम कर सकता है, क्योंकि भारत की पाँच वर्ष से कम आयु के अड़सठ प्रतिशत मृत्यु दर का कारण अल्प पोषण है। वर्तमान समय में बुनियादी तथा उन्नत स्वास्थ्य सेवाओं को सुलभ, वहनीय और सभी के लिए स्वीकार बनाने के लिए स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े सभी स्वास्थ्य संस्थाओं, शिक्षाविदों और अन्य भागीदारों को के एकीकृत तथा समन्वित प्रयासों की आवश्यकता है। तो ये था पोषण अभियान और इसको हम रोज़ एक टॉपिक लेके आएँगे, जैसे कि आज पोषण अभियान है तो ऐसे रोज़ हम एक टॉपिक इस पर कराएँगे और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है मेंस के पर्पज़ से और इसमें कहीं ना कहीं आपको बहुत सारी जानकारियाँ भी मिलती हैं। तो इसको आप भी सुनिए और अपने घर वालों को भी सुना, मतलब कि सुनाइए और पढ़ाई, पढ़ाइए भी उनको अपना खुद पढ़ के। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ठीक है, हम यहीं पे विराम लेते हैं। ठीक है, थैंक यू.